दोस्तों स्वावत है आपका आप देख रहे हैं जनसंदे स्टाइम्स और मैवन्शका केरल में एक बड़ा भम धमाका हुआ केरल में कंवेंशन सेंटर में हुए धमाके में कम से कम 20 लोग घायल हो गए हैं तो वहीं एक सक्ष की मौत भी हो गई है घायलों को नस्दी की के लिए पहुँच गई है केंद्री मंत्री अमिच्छा ने कंवेंशन सेंटर में विसफोर्ट के बाद के मुखमंत्री से बातचीप की है और इस्थती का जाजा लिया है जिसके बाद अमिच्छा ने एनसजी के जवानों को केरल के लिए रवाना कर दिया है अब आपको य शुक्रवार को खादिल मशाल ने हुई रैली में हिस्सा लिया केरल के केरल की रैली में वा वर्च्वली मौजूद रहे थी उनके सोशल मीडिया पर कई पोस्ट सामने आए हैं जिसमें बुल्डोजर हिंदुत और रंगभेदी यहूदी वात को उखार कर फेगने जैसे स् मुठ रहे होगा कि आँखिर खादिल मशाल है कौन तो आईब आजे अब हम आपको बता देते हैं कि एक खादिल मशाल कौन है खादिल मशाल हामस ब्यूरो का संपादक सदत दहुरहाव है और 2017 तक इसमंद से रहा कही वश्यों तक खादिल मशाल हामस का लीडर रहा खादि के लिए रणनीती लगातार बनाता रहा है इसराइल के विदेश मंत्राले के अनुसार खादिल मशाल अब कतर में है उसकी कुल संपत्ती चाल बिलियन डॉलर की है राज्य के उद्योग मंत्री पी राजीव ने कहा कि घटना इस्थल पर घेराबंदी कर दी गई है और पुलिस बचावकार्य में जुटी हुई है उन्होंने कहा है कि घायलोग में से कुछ लोगंभी रूप से घायल हो जुके हैं केरला में हुई इ तक सामने नहीं आया है नेकिन यह जो घटना हुई है यह बहुत ही चिंता जनक है जिसके बाद यूपी मुंबई दिलिस सामेत कई राज्यों में हाई एलेल्ट कर दिया गया है फिलाल के लिए इस खबर में बस इतना ही ऐसी और तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे जनसंदेज टाइम्स